हेलो फ्रैंट्स वेल्कम तू माई यूटूब चैनल दोस्तों मैं बना रही हूँ डोसा मसाला यह मसाला डोसा में डाल कर त्यार किया जाता है डोसा जो कि इसको डालने से डोसा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है डोसा मसाला त्यार करने के लिए हमें चाहिए उबले सार्सो की दाने के साहते, लेका में लीका टाने, बनाले में कोट के हैं, कुछे वायो यह लान नमाइक, ठील गर्श घ्तै-ब टील के लां-पॉं। सांभर मसाला लिया है, नमाक लिया है सौधा नुसार और हरी मठल अभी एक कड़ाई में हम तेल गरम करेंगे, तेल गरम हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे सर्सों के दाने, ये चटकने लगे तो हम इसमें डाल देंगे अद्रक लैसन मिर्ची का पेस्ट और कड़ी पत्त डाल देंगे कड़ी पत्त हमारा जलने न पाए इसमें हम डाल देंगे प्याज प्याज हमें बहुत जाता नहीं भूनना है बस हलका सही भूनना है ये सॉफ्ट हो जाए बस और इसमें अब हम डाल देंगे टमाटर और सांबर मसाला डाल देते हैं हल्दी पाउडर देगी मिर्च डाल देंगे नमक स्वादा नुसार डाल देंगे नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा अब हम इसमें डाल देंगे हरी मतर मतर से ये मसाला डोसा बहुत अच्छा लगता है आलू डाल कर हम इसे बराबर चलाते हुए भूनेंगे सारी चीजे मिलनेतक हमें इसे भूनना है अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई पनीर Every मृघ कुछे पुह थे पुझकड रहा हirtनिया डाल देते है। ये मसाला दोसा के लिए एकदम परफेक्ट बन करके तयार है दोस्तो इस तरीके से आप मसाला बना कर दोसा में डालेंगे तो दोसा हमारा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में बन करके तयार होता है और बहुत ज़्यादा स्वाधिश्च लगता है तो इस तरीके से आप बना प्लब मेज़ ने वे लियो ऑलगे हैं टूम है कि एम थे रूला करता है